उदाहरण 10, समाकलन मिला है 0 से pi by 2 1 upon 1 plus under root cot x dx का मान ज्ञात कीजिए। समाकलन को हम i के बराबर मान लेते हैं। माना i बराबर है इंटीग्रल 0 से pi by 2 1 upon 1 plus under root cot x dx। अब cot x हम जानते हैं cos x upon sin x होता है, तो मैं इसको किस प्रकार से लिख सकता हूं? यदि मैं इसको cos x और sin x इस रूप में लाऊं तो sin x मेरा हर में डिनोमिनेटर में आ जाएगा, अर्थात वो सरल करूंगा तो ऊपर चला जाएगा, अंश बन जाएगा। तो 0 से pi by 2 under root sin x, ये तो मुझे यहां मिलता है क्योंकि cos x upon sin x लिखूंगा तो अंडर रूट sin x नीचे आ गया जो कि हल करने से ऊपर चला गया, और अंडर रूट sin x इधर एक से मल्टीप्लाई हुआ तो ये हो गया under root sin x plus under root cos x dx, ऐसा हमें मिलता है। कैसे किया हमने इसको फिर से एक बार समझ लें। ये हो गया 1 upon 1 plus under root sin x under root cos x upon under root sin x, ऐसा है। अर्थात मान कितना हो गया 1 अपॉन, यहां आ गया अंडर रूट sin x, यहां बन गया under root sin x plus under root cos x, और ये अंडर रूट sin x अब ऊपर चला गया, तो मान ऐसा हो गया under root sin x upon under root sin x plus cos x dx, ऐसा ये मान हो गया। ये हमारा i का मान है, हमने इसको समीकरण 1 मान लिया, इसको इधर से मिटा देते हैं। अब हम जानते हैं हमारे निश्चित समाकलन के गुणधर्म फोर्थ से, क्या f x dx समाकलन 0 से a, ये होता है integration 0 से a f a minus x dx, ये हमारा गुणधर्म फोर्थ से हम देखते हैं। प्रॉपर्टी 4 से हम जानते हैं integration 0 से a f x dx 0 से a f a minus x dx होता है। अर्थात मैं x के स्थान पर ये a minus x लिख सकता हूं, तो मैं यहां a क्या पा रहा हूं, पाई बाई 2 है, तो यहां भी मैं x के स्थान पर पाई बाई 2 माइनस x लिख सकता हूं। तो i का मान क्या हो जाएगा, 0 से pi by 2 under root sine pi by 2 minus x. X के स्थान पर मैंने क्या कर दिया, a minus x लिख दिया, पाई बाई 2 माइनस x लिख दिया, upon under root sine pi by 2 minus x.
plus under root cos pi by 2 minus x dx, ये मिला। X के स्थान पर a minus x लिख दिया, तो यहां मैंने pi by 2 minus x प्रत्येक x के स्थान x को रिप्लेस कर दिया। अब sin 90 degree minus theta cos theta होता है, और cos 90 degree minus theta क्या होता है, sin theta होता है। तो ये मान कितना हो जाता है, 0 से pi by 2 under root cos x upon under root cos x plus under root sine x dx, ये हमें प्राप्त होता है। ये हमने अपना समीकरण 2 मान लिया। अब मैं समीकरण 1 में तो पाता हूं i इसके बराबर है, समीकरण 2 में पाता हूं i इसके बराबर है। समीकरण 1 और 2 को जोड़ने पर क्या पाता हूं, तो समीकरण 1 तथा 2 को जोड़ने पर, योग करने पर हमें क्या मिलेगा, लेफ्ट हैंड साइड में तो मिल गया 2i, right hand side में देखो लघुत्तम तो इस केस में भी under root sine x plus cos x है, इसमें भी under root sine x plus cos x है। integration की लिमिट सेम है 0 से पाई बाई 2। यहां क्या आ गया, under root cos x plus under root sine x, ऐसा आ गया। यहां क्या है, अंडर रूट साइन एक्स, तो ये इसमें जुड़ जाएगा, तो under root sine x plus cos x under root cos x, ये हमें प्राप्त हुआ dx, ये हमें प्राप्त हुआ। दोनों कैंसिल हो गए क्योंकि हर और अंश सेम है, ये दोनों कैंसिल हो गए। एक dx, एक dx अर्थात यदि हम समाकलन करेंगे तो x आ गया, तो मान कितना आ गया, ये मान हो गया x, limit क्या है 0 से पाई बाई 2, अर्थात ये मान हो गया pi by 2 minus 0, pi by 2 minus 0 अर्थात पाई बाई 2। तो हमने क्या प्राप्त किया, 2i बराबर है पाई बाई 2, तो this implies 2i बराबर है पाई बाई 2, जो हमें क्या देता है i का मान, इसलिए i बराबर होगा पाई बाई 4, i का मान पाई बाई 4 होगा। ये दो क्रॉस मल्टीप्लाई में यहां चला गया, तो i का हमारा अर्थात जो दिया गया निश्चित समाकलन है उसका हमने जो निश्चित समाकलन की properties हैं, गुणधर्म है, उसका प्रयोग करके मान प्राप्त कर लिया, वो मान पाई बाई 4 के बराबर है।